नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel study Rajasthan 1000 के अंदर का स्वागत है। आज की जो अपनी वीडियो होने वाली दोस्तों, Rajasthan GK में जितने पिछले एग्जाम में यानी कि जितने प्रीवियस ईयर के अंदर जो क्वेश्चन पूछे गए उन क्वेश्चनों के बारे में अपन लगातार इस सीरीज में चर्चा कर रहे हैं। और आज की वीडियो नंबर दोस्तों अपने 80 नंबर की वीडियो होने वाली है, ठीक है। इससे पहले मैंने दोस्तों 79 वीडियो अपलोड कर दी है। और आज का जो अपना टॉपिक है दोस्तों, मेवाड़ का इतिहास है, ठीक है। मेवाड़ के इतिहास से संबंधित दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट जो फैक्ट बनते हैं यानी कि जितने भी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आए हुए दोस्तों उन क्वेश्चनों के बारे में अपन लगातार इस सीरीज में चर्चा कर रहे हैं। और आज की दोस्तों मेवाड़ के इतिहास से संबंधित पांचवी वीडियो, ठीक है। और इसमें लगभग अपन 15 से 20 क्वेश्चनों के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो छोटी सी वीडियो लगभग 10-15 मिनट की वीडियो होगी। आप rajasthan से रिलेटेड किसी भी एग्जाम की तैयारी करें दोस्तों, अगर हिस्ट्री का टॉपिक जो आता है तो ये वीडियो बहुत ही शानदार है, ठीक है। तो दोस्तों आज का सबसे पहला क्वेश्चन अपने सामने आ गया है, महाराणा प्रताप की छतरी दोस्तों कहाँ पे स्थित है? तो महाराणा प्रताप की छतरी की बात करें दोस्तों ये कहाँ पे स्थित है? बांडोली के अंतर्गत, ठीक है। बांडोली, बांडोली है कहाँ पे दोस्तों? उदयपुर का दोस्तों मतलब कि एक गांव पड़ता है जिसका क्या नाम दोस्तों, चावंड है, ठीक है। चावंड, चावंड में दोस्तों ये बांडोली है, जहाँ पे दोस्तों महाराणा प्रताप की 8 खंभों की छतरी स्थित है, ठीक है। 8 खंभों की छतरी। और इसका जो मतलब कि निर्माण करवाया था दोस्तों, निर्माण किसने करवाया था? भामाशाह ने दोस्तों इसका निर्माण अमर सिंह के कहने पे दोस्तों मतलब कि इसका निर्माण करवाया था, ठीक है। भामाशाह ने करवाया था, लेकिन अमर सिंह के कहने पे करवाया था। और इसका पुनः जो निर्माण करवाया दोस्तों महाराणा प्रताप की जो छतरी है उसका पुनर्निर्माण करवाने वाले कौन है दोस्तों? महाराणा फतेह सिंह है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित शासकों में से किसने भीलू को अपनी सैन्य व्यवस्था में उच्च स्थान नियुक्त किया दोस्तों? तो यहाँ पे ऐसा कौन सा शासक है दोस्तों जिसने भीलू को अपनी सैन्य व्यवस्था के अंदर सबसे उच्च स्थान प्रदान किया था? तो वो है दोस्तों महाराणा प्रताप, जिसने दोस्तों भीलू को मतलब कि अपनी सैन्य सुरक्षा में सबसे ऊपर का स्थान देने वाला है दोस्तों महाराणा प्रताप, ठीक है। महाराणा प्रताप के जन्म की बात करें दोस्तों, जन्म हुआ था 9 मई 1540 को, ठीक है। 9 मई 1540 को दोस्तों महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। और इनकी मृत्यु की बात करें दोस्तों, मृत्यु कब हुई थी? पंद्रह जनवरी, पंद्रह जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे, ठीक है। पंद्रह सौ सत्तानवे के अंदर दोस्तों महाराणा प्रताप की मृत्यु हुई थी। और इनका जो राज्याभिषेक हुआ था दोस्तों, राज्याभिषेक कब हुआ था? अट्ठाईस फरवरी, अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को दोस्तों यहाँ पे इनका राज्याभिषेक हुआ था। ये राज्याभिषेक कहाँ पे हुआ था दोस्तों? ये हुआ था दोस्तों अपना गोगुंदा के अंदर, ठीक है। और विधिवत रूप से जो राज्याभिषेक हुआ था दोस्तों वो कहाँ पे हुआ था? मंडल सॉरी अपना कुंभलगढ़ के अंदर, ठीक है। वैसे राज्याभिषेक तो 28 फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को दोस्तों गोगुंदा के अंतर्गत हो गया था, लेकिन विधिवत रूप से जो मतलब राज्य अभिषेक हुआ था दोस्तों कहाँ पे हुआ था? कुंभलगढ़ के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, महाराणा प्रताप का दरबारी पंडित कौन था? तो महाराणा प्रताप के दरबारी पंडित या उसका तो दोस्त भी कह सकते हैं दोस्तों, महाराणा प्रताप का दोस्त कह सकते हैं या उसका दरबारी कवि भी कह सकते हैं, तो वो कौन है? चक्रपाणि मिश्र है, ठीक है। चक्रपाणि मिश्र के द्वारा जो किताबें लिखी गई दोस्तों वो कौन कौन सी किताबें हैं? एक तो दोस्तों विश्व वल्लभ, विश्व वल्लभ दोस्तों ये अपने चक्रपाणि मिश्र के द्वारा लिखी गई है। इसके अलावा दोस्तों मुहूर्त माला, ठीक है, मुहूर्त माला, मुहूर्त माला, विश्व वल्लभ, राज्याभिषेक पद्धति, व्यवहार दशा लिखा, ये किसने लिखा दोस्तों? चक्रपाणि मिश्र के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, महाराणा प्रताप का जन्म किस वर्ष में हुआ था? तो महाराणा प्रताप के जन्म के बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका दोस्तों, 9 मई 1540 को इनका जन्म हुआ था और पंद्रह जनवरी, पंद्रह जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे को दोस्तों इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। पंद्रह सौ सत्तानवे को इनकी मृत्यु हो गई थी। और 28 फरवरी, महाराणा प्रताप से 28 फरवरी की बात करें तो इनका मतलब राज्याभिषेक हुआ था गोगुंदा के अंतर्गत, ठीक है, गोगुंदा के अंतर्गत पंद्रह सौ बहत्तर यहाँ पे ना। नेक्स्ट है, अकबर ने महाराणा प्रताप को समझाने के लिए प्रथम संदेशवाहक के रूप में किसे भेजा था? तो अकबर ने दोस्तों महाराणा प्रताप को समझाने के लिए प्रथम जो संदेशवाहक था या फिर संधि सहायक भी कह सकते हैं, जिसको मतलब कि संधि करने के लिए सबसे पहले किसको भेजा था, तो वो था दोस्तों जलाल खां, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब अकबर के द्वारा महाराणा प्रताप को समझाने के लिए चार संदेशवाहक भेजे थे अलग अलग समय में, ठीक है। तो वो चार संदेशवाहक की मतलब जो ट्रिक है वो कौन सी है? जमा भट्टो, ठीक है, जमा भट्टो, ये मतलब कि चार जो मतलब कि ये है, इनकी एक ट्रिक है। जमा से हो गया जलाल खां जो कि पहला शासक है, मतलब कि ये संदेशवाहक है। दूसरा दोस्तों मान सिंह, और तीसरा दोस्तों भगवंत सिंह, और चौथा है दोस्तों मतलब टोडरमल, ठीक है। ये चार जो राजदूत है या मतलब कि संदेशवाहक के रूप में महाराणा प्रताप के पास में आए थे संधि करने के लिए, लेकिन एक भी, एक की भी मतलब कि स्वीकार नहीं की गई महाराणा प्रताप के द्वारा। नेक्स्ट है, प्रताप के शांतिपूर्वक अधीनता स्वीकार करने के लिए अकबर ने दोस्तों अंतिम शिष्टमंडल के रूप में किसके नेतृत्व में यहाँ पे मेवाड़ भेजा गया दोस्तों? तो यहाँ पे प्रताप के द्वारा मतलब कि प्रताप के प्रताप से शांतिपूर्वक संधि करने के लिए अकबर ने अंतिम समय में दोस्तों कौन सा शिष्टमंडल भेजा था, तो इसके बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका दोस्तों, वो कौन है? टोडरमल, ठीक है। जमा भट्टो में दोस्तों लास्ट लास्ट में क्या आता है? टोडरमल, जमा भट्टो, जमा भट्टो। तो ये दोस्तों पहला जे, ज, जलाल सिंह, मान सिंह और भगवंत सिंह और टोडरमल। तो लास्ट लास्ट में कौन सा हो गया? टोडरमल।
और इनके बारे में थोड़ा सा अपन डिटेल से डिस्कशन करें तो मतलब सबसे पहले जो मतलब कि संधि प्रस्ताव लेकर आने वाला दोस्तों जलाल खां है, जिसकी जो तारीख है दोस्तों, तारीख के बारे में एक तो सितंबर पंद्रह सौ बहत्तर, ठीक है, सितंबर सितंबर है दोस्तों, यहाँ पे मतलब सातवां महीना नहीं है, यहाँ पे मतलब कि नौ, नौवा महीना हो जाएगा, ठीक है, सितंबर पंद्रह सौ बहत्तर। यहाँ पे दोस्तों कौन आता है, ये आता है दोस्तों जलाल खां, ठीक है। जलाल खां पहली बार मतलब कि अपना सिंधी प्रस्ताव लेकर आते हैं महाराणा प्रताप के पास में, लेकिन ये स्वीकार नहीं किया जाता है। यहाँ पे दोस्तों सितंबर का माह दे रखा है, ठीक है। लेकिन दोस्तों जो दसवीं क्लास की जो मतलब राजस्थान अध्ययन की जो पुस्तक है उसके अकॉर्डिंग मतलब यहाँ पे नवंबर का महीना दे रखा है, यानी कि ग्यारहवां महीना दे रखा है, ठीक है। ग्यारह सौ ग्यारहवा ग्यारहवां महीना यानी कि नवंबर पंद्रह सौ बहत्तर में यहाँ पे जलाल खां संधि प्रस्ताव लेके आए थे। तो यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग तो अपना ग्यारहवां अपना मतलब नवंबर का महीना, और यहाँ पे मतलब कि जो इस पुस्तक के अकॉर्डिंग मतलब ये ज़्यादातर जहाँ पे अपन को आंसर मिलता है वो कौन सा महीना आता है, सितंबर का महीना, ठीक है। लेकिन दसवीं क्लास की जो मतलब राजस्थान अध्ययन की पुस्तक है उसमें क्या कौन सा महीना दे रखा, नवंबर का महीना, पंद्रह सौ बहत्तर को मतलब जलाल खां यहाँ पे संधि प्रस्ताव लेकर आते हैं। और दूसरे नंबर में कौन आता है दोस्तों और कब आता है वो, दूसरे नंबर का है मान सिंह है, जो कि दोस्तों कब आता है, जून पंद्रह सौ तिहत्तर को, ठीक है। जून का महीना दोस्तों यानी कि छठा महीना पंद्रह सौ तिहत्तर मान सिंह आता है। और उसके बाद तीसरे नंबर पे कौन आता है दोस्तों, तीसरे नंबर पर आता है भगवंत सिंह, ठीक है। भगवंत सिंह कब आता है, तो भगवंत सिंह आता है दोस्तों ये अक्टूबर के माह में पंद्रह सौ तिहत्तर, पंद्रह सौ तिहत्तर अक्टूबर का माह, ठीक है। और लास्ट लास्ट में कौन आता है दोस्तों, दिसंबर पंद्रह सौ तिहत्तर को टोडरमल आता है, ठीक है। दिसंबर का महीना है दोस्तों पंद्रह सौ तिहत्तर, और आता कौन है, टोडरमल, ठीक है। जमा भट्टो लास्ट लास्ट में टोडरमल है। दिसंबर पंद्रह सौ तिहत्तर को कौन आता है, टोडरमल। वापस वही क्वेश्चन आ गया दोस्तों, अकबर ने दिसंबर पंद्रह सौ तिहत्तर में महाराणा प्रताप को समझाने के लिए दोस्तों किसको भेजा था, तो लास्ट लास्ट में दोस्तों ये पंद्रह सौ तिहत्तर है, दिसंबर का महीना है, और लास्ट लास्ट में कौन आता है दोस्तों, टोडरमल है, ठीक है। मान सिंह दूसरे नंबर का है, जलाल सिंह पहले नंबर का है, और भगवंत सिंह दूसरे नंबर का, ठीक है। जल भगवंत सिंह दूसरे नंबर का, सॉरी भगवंत सिंह तीसरे नंबर का है, और जलाल खां पहले नंबर का है, और मान सिंह दूसरे नंबर का है, और दोस्तों टोडरमल चौथे नंबर का है, ठीक है। और इनकी समय की बात करें दोस्तों, जलाल खां का जो समय है एक तो सितंबर एक नवंबर, ठीक है, सितंबर और नवंबर का महीना का है दोस्तों, और पंद्रह सौ बहत्तर है। और मानसिंह की बात करें दोस्तों, मानसिंह का जो महीना, मानसिंह का महीना कौन सा हो जाएगा, वो दोस्तों जून पंद्रह सौ तिहत्तर है, ठीक है। और भगवंत सिंह जी का जो महीना दोस्तों वो कौन सा महीना हो जाएगा, अक्टूबर पंद्रह सौ तिहत्तर। और टोडरमल जी का जो महीना दोस्तों वो दिसंबर पंद्रह सौ तिहत्तर, ठीक है, दिसंबर पंद्रह सौ तिहत्तर।
महाराणा प्रताप, मेवाड़ के महाराणा प्रताप के विरुद्ध अंतिम मुगल आक्रमण के नेतृत्व में कौन था दोस्तों? तो मेवाड़ का जो महाराणा प्रताप दोस्तों इसके विरुद्ध अंतिम मुगल आक्रमण का नेतृत्व करने वाला कौन है? तो दोस्तों ये जो आक्रमण करने वाला है जो वो कौन हो जाएगा? ये है दोस्तों जगन्नाथ, ठीक है, जो कि दोस्तों यहाँ पे इस युद्ध में मतलब बुरी तरीके से पराजित हुए और यहाँ पे मतलब कि इनकी मृत्यु हो गई थी। ये कब की बात है दोस्तों? पाँच दिसंबर, पाँच दिसंबर पंद्रह सौ चौरासी की बात है, जहाँ पे दोस्तों मतलब कि महाराणा प्रताप के विरुद्ध अंतिम मुगल आक्रमण के नेतृत्वकर्ता कौन थे? जगन्नाथ। और इनकी जो छतरी बनाई गई दोस्तों, छतरी कहाँ पे बनाई गई? बत्तीस खंभों की छतरी दोस्तों, बत्तीस खंभों की छतरी जो कि है कहाँ पे दोस्तों? मांडलगढ़ के अंतर्गत, ठीक है, सॉरी मांडल के अंतर्गत। बत्तीस खंभों की छतरी कहाँ पे दोस्तों? मांडल के अंतर्गत है, मांडलगढ़ में नहीं है, मांडल के अंतर्गत, ठीक है, जगन्नाथ की छतरी। नेक्स्ट देखिए, पंद्रह सौ अठहत्तर में कुंभलगढ़ पर किसने आक्रमण किया था? तो पंद्रह सौ अठहत्तर की बात की जा रही है। पंद्रह सौ अठहत्तर में दोस्तों एक शाहबाज खां था, था जिसने मतलब कि यहाँ पे आक्रमण किया और ये दोस्तों तीन बार आक्रमण किया था शाहबाज खान ने यहाँ पे पंद्रह सौ अठहत्तर, उनसत्तर, उन्यासी में कुंभलगढ़ के अंतर्गत, ठीक है, शाहबाज खां के द्वारा। और कब कब की दोस्तों? एक तो मतलब कि तीन अप्रैल पंद्रह सौ अठहत्तर को, और दूसरा किया था मतलब कि पंद्रह दिसंबर पंद्रह सौ अठहत्तर को, और तृतीय जो अभियान था दोस्तों नौ दिसंबर पंद्रह सौ उनसत्तर को, उन्यासी को, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, मेवाड़ के रक्षक के रूप में निम्न में से किसे स्मरण किया जाता है? तो मेवाड़ के रक्षक के रूप में दोस्तों इनमें से किसे जाना जाता है? तो यहाँ पे दोस्तों महाराणा प्रताप को यहाँ पे मतलब मेवाड़ के रक्षक के रूप में जाना जाता है। लेकिन भामाशाह की बात करें दोस्तों, भामाशाह को मेवाड़ का किस नाम से जाना जाता है? मेवाड़ का उद्धारक या फिर मेवाड़ का दानवीर भी कहा जाता है, ठीक है, भामाशाह को। लेकिन रक्षक के रूप में महाराणा प्रताप को जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए, महाराणा प्रताप के दरबारी विद्वान जिसने दोस्तों मुहूर्तमाला ग्रंथ की रचना की थी, तो यहाँ पे दोस्तों मुहूर्तमाला जो ग्रंथ है इसकी रचना करने वाला दोस्तों महाराणा प्रताप का दोस्त है या फिर उसका दरबारी कवि भी कह सकते हैं, चक्रपाणि मिश्र है, जिसने दोस्तों मुहूर्तमाला, व्यवहार दृश्य, राज्याभिषेक पद्धति, विश्व वल्लभ नामक की रचना की थी। और चक्रपाणि मिश्र के अलावा दोस्तों महाराणा प्रताप का एक और दरबारी था जिसका क्या नाम दोस्तों? हेमरतन, हेमरतन, ठीक है, महाराणा प्रताप का दरबारी दोस्तों जिसके द्वारा कौन कौन सी पुस्तकें लिखी गई? लीलावती, हेमरतन चौपाई, अमर कुमार चौपाई मतलब सीता चौपाई, महिपाल चौपाई, गोरा बादल पदमनीरी चौपाई, ये मतलब कि हेमरतन के द्वारा लिखी गई। बाकी चक्रपाणि मिश्र के द्वारा बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये मुहूर्तमाला पुस्तक पूछी जाती है और विश्व वल्लभ पूछी जाती है। इसके अलावा दोस्तों मतलब कि एक और पूछी जाती है जिसका क्या नाम राज्य से राज्याभिषेक पद्धति, ठीक है।
नेक्स्ट है, महाराणा प्रताप की जन्मस्थली कहाँ पर स्थित है? तो महाराणा प्रताप की जन्मस्थली की बात करें दोस्तों कुंभलगढ़ है, ठीक है। कुंभलगढ़ के अंतर्गत दोस्तों जूनी कचहरी महल है, जूनी कचहरी महल, जहाँ पे दोस्तों 9 मई 1540 के अंतर्गत इनका जन्म हुआ था, ठीक है। 9 मई 1540 को इनको जन्म हुआ था कुंभलगढ़ की जो जूनी कचहरी जो महल है वहाँ पे। और जो इनका उपनाम है दोस्तों, उपनाम कौन कौन से हैं? एक तो कोका भी कहा जाता है, ठीक है, कोका, कीका और मतलब कि मेवाड़, मेवाड़ का रक्षक भी कहा जाता है, ठीक है। और इनके पिता का नाम है उदय सिंह और माता का नाम है जयवंताबाई और इनके घोड़े का नाम कौन सा हो जाएगा? चेतक। और इनका जो राज्याभिषेक हुआ था दोस्तों गोगुंदा में महादेव बावड़ी नामक स्थान है, 28 फरवरी 1572 को महादेव बावड़ी गोगुंदा में इनका राज्याभिषेक हुआ था। और इनकी जो मृत्यु हुई थी दोस्तों 19 जनवरी 1597 को, ठीक है। और इनके आठ खंभों की छतरी कहाँ पे दोस्तों? बांडोली के अंतर्गत, जहाँ के दोस्तों महादेव मंदिर भी प्रसिद्ध है। महाराणा प्रताप सिंह का जन्म किस जिले में हुआ था? महाराणा प्रताप का जो जन्म हुआ था दोस्तों कुंभलगढ़ दुर्ग में जूनी कचहरी नामक स्थान पे हुआ था, लेकिन यह जो जिला है दोस्तों, जिला कौन सा हो जाएगा? राजसमंद, 9 मई 1540। महाराणा प्रताप की मृत्यु के समय आयु कितनी थी? तो महाराणा प्रताप की जो मृत्यु हुई थी दोस्तों उस समय आयु कितनी थी? तो 1540 से लेकर 1597 के मध्य जो आयु हो जाएगी वो कितनी है दोस्तों? 1597 के मध्य, ठीक है। ये आयु है दोस्तों 56 साल 9 महीने के लगभग है इनके, ठीक है। 56 साल 9 महीने यानी कि 57 वर्ष तक इन्होंने शासन किया, मतलब कि शासन तो इन्होंने 24 वर्ष तक किया, लेकिन इनका जो मतलब संपूर्ण जीवन काल वो कितना दोस्तों? 57 साल का, ठीक है। नेक्स्ट है, प्रताप ने दोस्तों 1585 में अपनी नई राजधानी कहाँ पर स्थापित की थी? तो प्रताप ने दोस्तों 1585 में एक नई राजधानी का मतलब स्थापित की थी, वो कौन सी राजधानी थी? चावंडे, ठीक है, जो कि लगभग 30 साल तक यहाँ पे राजधानी रहती है, क्योंकि यहाँ पे अमर सिंह का भी शासनकाल रहता है, ठीक है। अमर सिंह जो कि महाराणा प्रताप का पुत्र है, अमर सिंह प्रथम। नेक्स्ट है, महाराणा प्रताप ने किस वर्ष में मेवाड़ राज्य की राजगद्दी संभाली थी? तो राजगद्दी दोस्तों मेवाड़ राज्य की दोस्तों महाराणा प्रताप ने कब संभाली थी? 1572 को, ठीक है, अट्ठाईस फरवरी, अट्ठाईस फरवरी 1572 को, ठीक है। और ये कब तक रहती दोस्तों? 19 जनवरी 1597 तक, ठीक है। 1597 इनका मतलब कि इनका मृत्यु हो गई थी, उस वहाँ तक इनका शासनकाल रहता है, यानी कि 24 साल तक इनका शासनकाल है। और टोटल जो आयु इनकी दोस्तों कितनी हो जाएगी? 56.9 महीने। तो ये थी दोस्तों आज की छोटी सी वीडियो। शायद एक और क्वेश्चन हो सकता है, नहीं है, ठीक है।